पीसीएस करंट न्यूज़ में अभी की खबर है, एआई आधारित राष्ट्रीय कीट निगरानी प्रणाली लॉन्च। हाल ही में केंद्र सरकार ने एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित एनपीएसएस लॉन्च की है। आइए जान लेते हैं एनपीएसएस के बारे में। एनपीएसएस का पूरा नाम National Pest Surveillance System यानी राष्ट्रीय कीट निगरानी प्रणाली है। यह किसानों को अपने फ़ोन का उपयोग करके कीटों को नियंत्रित करने के लिए कृषि वैज्ञानिकों एवं विशेषज्ञों से जुड़ने में मदद करेगी। इसका उद्देश्य किसानों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करना तथा कीटनाशक खुदरा विक्रेताओं पर उनकी निर्भरता कम करना है। इसकी शुरुआत 15 अगस्त 2024 को केंद्रीय कृषि मंत्री Shivraj Singh Chouhan द्वारा की गई है। यह किसानों और विशेषज्ञों को कीट नियंत्रण एवं प्रबंधन में मदद करने के लिए एआई उपकरणों का उपयोग करके कीटों पर नवीनतम डेटा का विश्लेषण करेगा। पीएम किसान सम्मान निधि योजना में किसान ई मित्र का उपयोग किया जा रहा है, जो एक एआई संचालित चैटबॉट है। आइए अब जान लेते हैं एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। इसका अर्थ है कृत्रिम तरीके से विकसित की गई बौद्धिक क्षमता। इसकी शुरुआत 1950 के दशक में हुई थी। इसके जरिए कंप्यूटर सिस्टम या रोबोटिक सिस्टम तैयार किया जाता है। गौरतलब है कि इसे उन्हीं तर्कों के आधार पर चलाने का प्रयास किया जाता है जिसके आधार पर मानव मस्तिष्क काम करता है। बता दें कि इसके जनक जॉन मैकार्थी के अनुसार यह कृत्रिम मशीनों, विशेष रूप से कृत्रिम कंप्यूटर प्रोग्राम को बनाने का विज्ञान और अभियांत्रिकी है। आइए अब नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। एनपीएसएस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, हाल ही में केंद्र सरकार ने एआई आधारित राष्ट्रीय कीट निगरानी प्रणाली लॉन्च की है। दूसरा, इसकी शुरुआत 15 अगस्त 2024 को केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा की गई है। उपयुक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या ना तो एक और ना ही दो। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।